हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो यूपी ट्रिपल एस सी पेट का कटाप घोषित हुए अभी जो है मात्र 24 घंटे ही हुए हैं, लेकिन इसको लेकर के जो बवाल है अब वो हर एक जगह पर देखने को मिल रहा है। फिर वो चाहे आपका सोशल मीडिया ही क्यों ना हो, ट्विटर ही क्यों ना हो, छात्र जो है बिल्कुल आग बबूला हो गए हैं इनके कटाफ को लेकर के। क्या रीजन है, कैसे इसमें जो है दिक्कतें आई, क्या क्या दिक्कतें हैं, छात्र क्या क्या आरोप लगा रहे हैं, क्या उनकी बातें जायज हैं या कटाफ दोबारा आएगी, उन सभी चीजों पर हम लोग बात करने वाले हैं। जो भी साथी चैनल पर नए हैं प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें और देर नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों के लिए एक जरूरी सूचना है। अगर आप सभी छात्र एसएससी एमटीएस एग्जाम की तैयारी करते हैं तो oliveboard की तरफ से बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट लाना। ये मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री, आपको कुछ भी पे नहीं करना है। और यह जो मॉक टेस्ट है वो बिल्कुल जो है टेस्ट जो है आपका बेस है लेटेस्ट पैटर्न पर। और अगर आप इस टेस्ट को देखते हैं तो आपको ये पता लगेगा कि आपकी ऑल इंडिया में रैंक कितनी है। साथ ही साथ आपको डिटेल सोल्यूशन मिलेगा। तो सौ क्वेश्चन है, सौ मार्क्स के और नब्बे मिनट इसके लिए आपको समय मिल जाता है। साथ ही साथ अगर आप लोग आरआरबी ग्रुप डी के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उसके लिए भी आपको फ्री मॉक टेस्ट मिल जाएगा। तो ये दोनों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक को क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहां पर आपको ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालकर आपको रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसमें आपको जो है नीचे चले आना और यहां पर आपको SSC mock MTS mock test जो आपको टेक टेस्ट दिख रहा होगा इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले तो आपको यहां पर कटाफ दिख रही होगी जो कि कल आ चुकी है। आप लोगों ने इस कटाफ को बिल्कुल बेहतरीन ढंग से देख लिया होगा। यहां पर जो छात्रों ने आरोप लगाया है सबसे पहले हम लोग उस पर बात करते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं कि यहां पर कटाफ इतनी है, इन सभी चीजों पर हम लोग अभी बात करेंगे। सबसे ज्यादा जो दिक्कत वाली बात यह है वो है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट और ओबीसी वाले कैंडिडेट और जनरल वाले कैंडिडेट। जो ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं वो सभी छात्र जो हैं आरोप लगा रहे हैं कि हम लोगों को कोई आरक्षण नहीं मिला। अगर जनरल की कटाफ बासठ पॉइंट नौ छह जा रही तो हम लोगों की चाहे दो ही नंबर कम जाती, जाना चाहिए था। ये हो गया ओबीसी का आरोप। दूसरा जो आरोप सबसे बड़ा जो लगा है वो महिला अभ्यर्थियों ने लगाया है कि ऐसा तो पहली बार हुआ है कि महिला अभ्यर्थियों का जो कटाफ है वो जो है, जो है मेल से भी ज्यादा गया है। और आपको मैं बता दूं कि पूरे इस कटाफ में सबसे ज्यादा कटाफ अगर किसी की गई है तो वो महिला अभ्यर्थियों के। तो महिला अभ्यर्थी अपने तरीके से वो अलग नाराज हैं, यानी कि ये चौंसठ पॉइंट सात चार कटाफ का मतलब है कि मिनिमम जो महिला सेलेक्ट हुई है उसका नंबर चौंसठ पॉइंट सात चार है, बाकी इससे ज्यादा भी महिलाओं के नंबर हो सकते हैं। ठीक है, वहीं पर दूसरी चीज जो छात्रों ने आरोप लगाया है, जो सबसे बड़ा आरोप यहां पर है वो है विकलांग वाले छात्रों ने, क्योंकि आपको हम बता दें जो विकलांग वाले छात्र हैं उसमें चार तरीके की विकलांगता आती है। कुछ हड्डी से रिलेटेड होती है, कुछ कान से रिलेटेड होती है, आंख से रिलेटेड होती है, कुछ लोग एक पैर से विकलांग होते हैं, कुछ लोग पूरी तरीके से विकलांग होते हैं। तो यहां पर ये चीजें जो बताई गई तो यहां पर चार तरीके की विकलांग है और चारों तरीके की अलग अलग वैकेंसियां आई थी। तो जब चारों की अलग अलग वैकेंसी है, चारों के अलग अलग पद हैं, तो आप लोग जो हैं उन चारों की कट ऑफ अलग अलग निकालनी चाहिए थी। बहुत सारे आरोप हैं उसको लेकर के जो है छात्र अब योजनाएं भी बना रहे हैं, बहुत सारे संगठन है अब वो भी सक्रिय हो चुके हैं और उनका एक ही चीज कहना है कि अब हम लोगों को कोर्ट जाना होगा। हालांकि अभी इस पर कोई पुष्टि नहीं हुई कि वो छात्र कोर्ट जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, लेकिन उनकी बातें जो है जो मुझ तक आई है वो यही आ रही है कि अब वो लोग जो है योजना बना रहे हैं और वो यही कह रहे हैं कि, और सबसे बड़ी जो बात यहां पर निकल कर आई है वो आई है इस कटाफ को लेकर के, सभी छात्रों ने जो है आरोप लगाया है यूपी ट्रिपल एस के ऊपर कि अगर आपको बासठ नंबर या तिरसठ नंबर आपको कटाफ देना था, हालाँकि मोटा मोटा हम इसको तिरसठ ही कहेंगे कि अगर आपको तिरसठ नंबर कटाफ रखना था तो जब आपने पेट करवाया था उसके एक हफ्ते बाद, दस दिन बाद आपको एक कटाफ बता देनी चाहिए थी कि भैया हम जो है इतने ही लोगों को जो है हम लेंगे इसमें, ताकि जो बच्चे, बहुत से छात्र ऐसे थे जिन लोगों का अस्सी परसेंटाइल नंबर मिल रहा था, पचहत्तर परसेंटाइल वाले जो छात्र थे वो सभी लोग तैयारी करने के लिए बाहर निकल गए थे, अपने घर से बाहर गए, जाहिर सी बात उन्होंने रूम का खर्चा दिया होगा, दस महीने से वो पढ़ाई कर रहे हैं और अब जब उनका स्कोर ठीक ठाक उनके यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल वाले जो टेस्ट सीरीज है उसमें जब उनका ठीक ठाक नंबर आने लगा तब ये पता लगा कि भैया नहीं, आपका जो है तिरसठ नंबर से कम है, अब आपको सेलेक्ट नहीं किया जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो छात्र सेलेक्ट हो गए उन लोगों के लिए तो शुभकामना है, आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए, आप लोग सेलेक्ट हो चुके हैं। आप लोगों के लिए शाम को आठ बजे जो है इस समय जीके और हिंदी का प्रैक्टिस करवाया जाता है अपने इसी चैनल पर, तो डेली शाम को आठ बजे आप सभी लोगों को जुड़ना है। मैं आपको बता दूँ जिन लोगों का जो है कट ऑफ क्लियर हो चुका है और मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर आपको जीके और हिंदी की जानदार टेस्ट मिलेगा। बिल्कुल पिछले साल के जितने भी चीजें हैं उनके निचोड़ पूरा आपको यहां पर मिलेगा। जो लोग नहीं सेलेक्ट है उन लोगों की योजना में बता दूं क्या है, बहुत सारे छात्र हैं जो अब सक्रिय हो चुके हैं, हालांकि कल ही कट ऑफ आया है तो अभी बहुत सारी बातें बाहर नहीं निकल के आई, लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर है कि आने वाले एक से दो दिन के अंदर बहुत से छात्र ऐसे हैं जो कोर्ट जाने की तैयारी में हैं। वहीं पर दो जो कुछ और भी छात्र हैं जो संगठन बना रहे हैं, वो सभी जो छात्र हैं वो ट्विटर पर इसको लेकर के बहुत बड़ा जो है कंपेन करने वाले हैं और बहुत सारे छात्र जो हैं वो यूपी ट्रिपल एस सी का घेराव करने की भी योजना बना रहे हैं, जो अभी तक मुझ तक जो बातें निकल कर आई हैं। तो बवाल इसीलिए मचा हुआ है क्योंकि यहां पर जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ सेम हुआ है। दूसरी बात यह कि अगर कट ऑफ इतनी ज्यादा लगभग पचासी परसेंटाइल के ऊपर अगर कट ऑफ आप लेकर गए हैं तो ये कट ऑफ की सूचना आपको पहले देनी चाहिए थी। आप दस महीने और ग्यारह महीने बाद आप इसकी सूचना नहीं दे सकते हैं। भाई ये तो देखो, जो छात्र नहीं सेलेक्ट हुए हैं उनका दर्द हम समझ सकते हैं और जो छात्र सेलेक्ट हुए हैं वो भी उनके दर्द को महसूस जरूर करेंगे। उसका रीजन सबसे बड़ा ये है कि भाई जो छात्र तिरसठ परसेंट सॉरी तिरसठ नॉर्मलाइज का मतलब हुआ कि उसका जो परसेंटाइल है वो छियासी से परसेंटाइल के ऊपर होना चाहिए। जो छात्र पचासी परसेंटाइल चौरासी परसेंट लाया था उसके अंदर कहीं ना कहीं उम्मीद थी कि हमें जो है इस भर्ती मेंस में बैठने का मौका मिलेगा और वो लोग किताब खरीद चुके थे, पढ़ाई भी कर रहे थे, अब एक महीना पेपर को बचा है, तब ये बताया जा रहा है कि भैया सॉरी अब आप जो है सेलेक्ट नहीं हुए हैं। तो इसमें जो है छात्र काफी ज्यादा जो है आहत हैं, परेशान हैं, उनका गुस्सा सोशल मीडिया पर भी देखने को मिल रहा है। मुझसे भी छात्र जो है बार बार मदद मांग रहे हैं कि सर हमारी मदद करिए, ट्विटर कंपेन करवाइए और भी चीजें करवाइए। तो मैं एक बात अपने चैनल के माध्यम से कह दूं, मैं कभी भी पीछे नहीं हूं, कभी भी किसी भी छात्र से पीछे नहीं हूं। जिस दिन आप लोग ट्विटर कंपेन के लिए बोलेंगे, जिस दिन सारे यूट्यूब वाले इकट्ठा होंगे, जिस दिन सारे छात्र इकट्ठा होंगे, उस दिन जो है ट्विटर कंपेनिंग जरूर करवाऊंगा और मैं भी बढ़ चढ़कर उसमें हिस्सा लूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो छात्र सेलेक्ट हो चुके हैं आप सभी लोग शाम को आठ बजे प्रैक्टिस करने के लिए जरूर पहुंचे ताकि आप लोगों का जो है सिलेक्शन हो सके। अब अगर आप लोग कट ऑफ क्लियर किए हैं तो आप लोगों का हो सके। तो जो लोग पास हो चुके हैं वो अपने आगे के लिए तैयारी करें, जो लोग दो नंबर तीन नंबर चार नंबर से फेल हो चुके हैं वो सभी अपने आगे की रणनीतियों पर काम करें। भाई जिसका जो बन पड़ेगा वो करेगा। तो वो लोग अपना ज्ञापन वगैरह हो गया, धरना वगैरह हो गया, यूपी ट्रिपल एस सी घेराव हो गया, ठीक है, जो भी चीजें हैं, कोर्ट का सहारा जो छात्र लेंगे वो लेंगे। ये चीजें यहाँ पर जो निकल कर आई है, मैं ये अपने चैनल के माध्यम से नहीं बता रहा हूँ कोर्ट जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, ये जो छात्र मुझसे जो पूछे या छात्रों के द्वारा जो मुझे इंफॉर्मेशन मिली है वो मैं इस चैनल के माध्यम से बता रहा हूं। और छात्र जो मांग कर रहे हैं वो यही मांग कर रहे हैं कि 50 नंबर ज्यादा से ज्यादा इसका कट ऑफ होना चाहिए, क्योंकि ये क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम है। और दूसरी जो सबसे बड़ी बात यहां से निकल कर आई है वो ये निकल कर आई है कि अगर आठ हजार पचासी वैकेंसी है और अगर आयोग ये कह रहा था कि हम पंद्रह गुना लिए हैं तो पंद्रह गुना तो भाई एक लाख बीस हजार के आसपास होता है, ये दो लाख सैंतालीस हजार लोग कहां से आ गए? और अगर हम तीस गुना भी करते हैं तब भी दो लाख सैंतालीस हजार नहीं आने चाहिए थे। तो ऐसे में जो है काफी ज्यादा चीजें यहां पर निकल कर आ रही हैं, छात्र काफी ज्यादा परेशान हैं, आहत हैं। जो भी इंफॉर्मेशन मुझे मिलेगी, क्या रणनीति चल रही है संगठनों के द्वारा, क्या क्या चीजें यहां पर आ रही हैं, ज्ञापन किसको दिया जा रहा है, तो जो भी अपडेट होगी वो आपको हम चैनल के माध्यम से बताएंगे। इसलिए आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना है, ताकि आप कोई भी इंफॉर्मेशन से आप चूक ना जाए। तो बहुत सारे जो संगठन है अब वो सक्रिय हो चुके हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि आप लोग जुड़िए, इसको जो है सही करिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आयोग की लापरवाही देखने को मिली है। और कहीं ना कहीं अगर आप लोग जो लोग सेलेक्ट हो गए अगर वो भी इस बात को सोचें तो उनको भी ये लगेगा कि हाँ भाई ये कटाफ पहले ही डिक्लेयर कर देते। तो जो छात्र इतने दिनों से पढ़ाई कर रहे हैं वो लोग जो है अपनी पढ़ाई नहीं करते, किसी और कंपटीशन की तैयारी करते, कोई जरूरी थोड़ी कि लेखपाल की वो तैयारी करते, और भी अपना अपना जो भी सेक्टर था वहां की तैयारी करते। तो फिलहाल ये रही आज की अपडेट। अगर आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आई है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।